नमस्कार दोस्तों मेरा नमारी है जैने और आपका स्वागत है स्टेडी मेटेरियल में हम लोगों ने बहुत सारे मैंने आपको कंसेप्स बदा चुका हूँ बहुत जारा डीटिल्स में मैंने आपको एक्स्क्लीन किया था हूँ कि आपके जो फ्रेट उसको लाइक किया किया और अपके दोस्तों के शायद भी अपने शेयर कया हो और नहीं किया थो प्लीज आप जाके शेयर कर लीजे और अगर आप मेरे इस चैनल पे नय हैं तो आप मुझा भूलें और जो भी आपर डाूट से इस वीडियो से रिलेटें आपके आको किया साइस्ट करना चाला हूँ वह देखते हैं तो आजका इसे पहले मेरा टॉपिक है वह फािष्ञ्स folders के उबर मतलब जो भी आपन file handling जो करते हैं, उसके अंदर क्या modes होते हैं, कैसे read करना है file को, क्या operations आपन perform कर सकते हैं file के अंदर, so यहाँ पर मैं वो basic details आपको के साथ share करूँगा, और जो भी नए concepts हैं, जो advanced file handling में होते हैं, वो भी आपर explain करने वाला हूं, so प्लीज दिहान से देखेगा इस वीडियो को, लास तक देखिए, okay, so चलते हैं video में, so यहाँ पर बात कर लेते हैं, पहले concepts की, so सबसे पहरा जो मेरा पास में यहाँ पर topic है, वो है, मेरे पास में an operating system is both necessary and easy with python, okay, so यहाँ पर python में अगर आपको file handling सीखनी है, तो वो सबसे जादा easy है, मतला अगर अगर मैं c++, java and c की बात करो, जो हमारी जो basic programming languages हैं, अगर मैं उनकी बात करो, तो वहाँ पर file handling है, वो थोड़ी जारा difficult होती है, वहाँ पर आपको pointer का ध्यान रखना होता है, कई extra जो चीज़े होती ही, वो आपको basic हाँ पर करनी होती, but यहाँ पर python में बहुत easy ही, आपको read, write, open, close, जो भी file से related, जो भी operations होते हैं, वो यहाँ पर बहुती easy way में explain किया है, unlike other languages, where file input and output requires complex reading and writing objects, python simplifies the process only needing commands to open, read, write and close the file, so यहाँ पर simple है, open करना आपको file को, read, write, जो भी आपको operations करने हो, और उसके बाद में आपको file को close करना, so यहाँ पर यह basics introduction है, बहुत easy होता है, अगर आप मेरे साथ में यह पूरा वीडियो देखेंगे, तो मैं definitely आपको file handling बहुत easy way में बहुत अच्छे से सीख जाएंगे, so time phase ना करते हो, चलते हैं, next दिखते हैं, कि हमारे पास में क्या नया topic है, so यहाँ पर हम बात करने माले है, files mode की, okay, so यहाँ पर python है simple है बुला ह यहाँ पर क्या होगा कि different types के modes दियो हुए, so सबसे पहला जो मेरा mode है, है reading mode, अगर आपको simple reading mode करना है, use, अगर आपको यहाँ पर reading mode का use करना है, okay, so इसके ले का इत्को simple R का use करना है, और जो यह होता है, हाँ यह simple ही यह default mode होता है अगर आपने किसी file को open किया है okay and उसमें आपको कोई भी आपने file mode नहीं दिया तो यह default मतलब यह आपका reading mode में आपके file open हो जाएगी okay so यहाँ पर मैंने कुछ description दिया है आप इस particular slide का आप screenshot ले लेजे because यह बहुत जादा important है अब मैं यहाँ पर simple यह जो मैंने यहाँ पर पिक्चर लगाई है यहाँ पर यह इसकी बात करने वाला हूँ so यह बहुत जादा important because यहाँ पर क्या होता है कि जैसे अगर आपने कोई competitive exam के तयारी करते हो या जैसे अगर कोई company recruit करती है तब वहाँ पर क्या होता है कि जैसे अगर file handling से related वो questions पूछते हैं आप से तो वो यह पूछते हैं कि अगर मैं R plus mode का use करता हूँ कि अगर तब मेरी file में write होगा या create file होगी नहीं file बनेगी है जो मेरी existing file या वो delete हो जाएगी तो यहाँ पर इस तरीके से कुछ-कुछ आपके पास में options होते हैं ओके यहाँ पर क्या करना है आपको simple यह याद रखना है कि अगर आप कभी भी R mode मतलब जो reading mode में अगर आप file को आखर open करते हो तो आपके हमेशा क्या होगा read में जहाँ पर आपको write w मतलब यह है कि आपको write mode में खुलना है तो यहाँ पर read mode में होगा अगर w प्लस होगा आपका तो आहाँ पर क्या होगा? read plus write हो जाएगा ओके और यहाँ पर a मतलब यहाँ है append and उसके पास में आपके आपके आएगा a plus लो में इनिशिल पॉजिशन मतलब आपके फाइल का जो रोकुर्षर है अगर आप राइड करते हो तो आपका जो एकस्टिंग कैरेंट जो आपका पोजिशन है वो कहां पे होगी तो जब भी आप जो स्टार्टिंग पोजिशन अगर मैं यहां पर देखो आर में अगर मैं आपको फाइल मोड की पहली बात करों कि आर मोड की क्या होगी तो वहां पर आपकी सबसे स्टार्टिंग में होगी कि हमेशा जो इनिशल पोजिशन होगी कारट की वह आपकी लास्ट में होगी मतलब एंड में होगी इसके बाद में आपको क्या डीटा पैंट करना एक वह जहां के यहां पर आपन्पे यह जो आपके जो फाइल मोड के हां जो आपके ढहला हुआ यहां पर आपके सो उनकी बात करते हैं हमारे पास में क्या नए फीचर साइड़ा हुए थे यहां पर python 3 में क्या बोला था कि simple मेरे पास में कुछ और नए आपके पास में modes आएंगे ओके यहां पर देखी यहां पर मैंने क्या करा है मतलब जो python है उसमें सबसे पहला जो है मेरे पास में ex यह क्या होता है open for exclusive creation।י पयर यहां पर sesi एक exception error होका कि अगर file alrady एक्जिस्ट करती है तो यहां पर मेरे पास में file exist error अगर आपके पास में कुछ file है यह परvl섯 करना है और आपके थूच करिएकGu यहां पर X का मतलब क्या होगा आपके पास में एक एर थो करेंगा उसके बाद में मेरे पास में next X B मतलब यह है कि आपके पास में exclusive यहां पर X का मतलब क्या होगा आपके पास में open for exclusive creation and उसके बाद में क्या होगा उसके बाद में यह जो file मतलब यह जो B है यह मतलब होता है binary format म मतलब 0101 में आपका जो भी data है वो convert हो जाएगा 0101 और उसके बार में हाँ पर क्या है open for exclusive creation writing mode in binary format okay the same as x except the data in its binary format जैसे मैंने आपको बता है कि जो भी है वो binary format में होता है and यहाँ पर x plus मतलब जा है reading and writing mode आपके पास में आप साथ ही साथ आप reading भी कर सकते हैं फाइल को and write भी कर सकते हैं उसमें data okay and यहाँ पर भी एक error आएगगी योगि क्या है file exist error अगर आपके पास में फाइल जो है वो already exist करती है तो यहाँ पर क्या है कि आपके पास में आपको इसको शॉट आउट करना पड़ेगा कि कौन सा एलर है या कौन सा एक्सेप्शन है सो बेसिकल यह रखिए कि ट्राइंड एक्सेप्ट में आपको फॉलो करना है एंड उसके बाद में आता है अपने पास में है अजա कि आ है कि here reading, writing कर सकते हैं और साथ में अपका data होगा वहना Friendly Format और यहां पर में एक आप्को यहां पर बताना चाहूंगा यहां पर मेरे पास ऐन कुछ झो… जैसे कि मैंने Read-Write के आपको बात करी थी तो यहां पर देखो अगर आपके पास में X है एंड X plus आप यूस करते हैं जो exclusive creation and exclusive यहाँ पर reading and writing mode में so यहाँ पर एकर आप read करते हो data तो यहाँ पर आप read नहीं कर पाएंगे यहाँ पर आप read कर पाएंगे because यह creation मतलब यह आप writing file को आप write कर दें okay and कि आप write में तो दोनों आप write कर सकते हैं because X plus में क्या होता राइट एंड रीडिंग एंड राइट दोनों होता है create files मतलब दोनों में files create होगी because यह जो है writing mode है and यह भी reading and writing mode है and erase file यहाँ पर erase जो भी आपके existing file है उसमें आपको erase नहीं होगा मतलब जो भी आपके data है वो erase नहीं होगा and initial position है वो हमारी क्या है starting है because यहाँ पर आप नहीं file create कर रहे हो that's why यहाँ पर जो initial position है वो क्या है हमारे पास में start okay so बढ़ते हैं आप देखते हैं यहाँ एक कोई मैंने एक example यहाँ ले लेता हूँ because यहाँ पर simple जो है उससे देखते हैं कि आपको कैसे file को open करना है उसके अंतर कैसा data डालना है तो उसके अब हम बात कर लेते हैं so हमारी जो video थी मैंने last class में आपका exception handling के बारे में आता आया था अगर आपने वो video नहीं देखी तो please आप देख लेजगा because description मैंने link देती है and here I have a file create कर लिये because here I have an exception handling okay here I have a file create and here I have a text file create and there I have a data here I have a demo.txt file create and there I have data and now we open this file in read mode and then we will see how the output is related तो simple इसची करना है with keyword का उसके बाद में आपके open function यह inbuilt functionsmayı तो simple file का name क्या है demo.txt एड उसके बाद में क्या करना है more it yeah Med Money Simple यहां पर simple read करने है, यहां पर reading mode हो जाएगा, उसके बाद में क्या करना है आपको, simple as keyword, because यहां पर आप file का name दे रहें कि आप किस file को किस तरीके से आप use कर रहें, किस नाम दे रहें आप file का object यहां पर create कर रहें, and उसके बाद मैं आपको करना है, so, यहां पर मुझे कुछ output देखता हूँ, इसको अगर आपन run करके देखना चाहिए, तो run करके भी देख सकते हैं, because यहां पर आपको console पर output मिल जाएगा, so, यहां पर run किया मैंने, so, यहां पर मैंने पास मैं read हुगिया, but मैंने यहां पर इसको किसी भी यहां पर print नहीं किया, that's why यहां पर कोई output नहीं आया, okay, अगर मुझे output लेके आना है, तो उसके लिए का करना है आपको, so, उसके लिए भी मैं आपको आगे एक एक वीडियो में बताऊंगा, except और यहां पर मेरे पास में किया आएगा, file, exist, exist error, and इसको मैं दे देता हूँ, fs, and यहां पर simple make करता हूँ, print statement, and print statement, fs, so, जो भी मेरे पास में error आएगा, वो मुझे यहां पर मिल जाएगा, okay, so, अब बढ़ते हैं, और आप देखते हैं, हमारे पास में, नए और next topic क्या है, so, यहां पर मैंने आपको, basically, यहां पर बटा दिया, कि आपको कैसे open करना, नए-नए format में, okay, 9-9 modes में, so, यहां पर आप यह भी कर सकते हैं, जैसे हैं, मैंने आपर read mode में किया था, यहां पर w, मतलब write mode में भी कर सकते हैं, और append mode में भी कर सकते हैं, और different modes जो हैं, वो आप अपके practice के लिए आप यूज कर सकते हैं, मैं यहां पर आपको explain नहीं करूँगा, अगर आपको जो भी route है, वो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं, okay, so, अब यहां पर मेरे पास में है, reading a file line by line, अगर आपको simple data है, वो आपको line by line read करना है, तो उसके लिए आपको क्या है, यहां पर बहुत सारे different ways है कि जिसके आप help से file को read line by line कर सकते हैं, so, यहां पर basic simple जो है, वो यहां पर आपको explain करूँगा, so, यहां पर जो भी आपको line by, अगर file को read करना है, यहां पर एक function है, read line करके, अब मैं इसकी थोड़ी definition आपको पढ़के बदा देता हूँ, कि क्या है, basically function क्या करता है, so, read line allows for more granular control over line by line iteration, so, यहां पर क्या होगा कि यह सबसे पहले जो line है, जैसे यहां पर मैं एक example की help से आपको explain करता हूँ, जैसे मेरे पास में demo.txt file है, so, यह क्या करेगा कि अगर यहां से read करना चालो करेगा, because यहां पर जो इसकी indexing है वो 0 से start होती है, आप हमेशे यह रखेगा, कि जो भी file की आपको जो reading line अगर आप function का use करते हैं, तो जो इसकी indexing है वो 0 से start होती है, जैसे कि अपनी array की start activity, वैसे ही यहां पर इसकी 0 से start होती है, so, यह सबसे पहला यह line पड़ेगा, पूरी की पूरी यह line पड़ेगा, जैसे उसको slash and देखेगा, मतलब यहां पर जो अगर आप मैं इसकी last में बात करूँ, जैसे यहां पर इसका slash and इसको दिखेगा, so, वो इक्टा करेगा next line पर switch जाएगा, and उसके बाद में यह मेरे पास में second line है, यह indexing की अगर मैं बात करूँ तो यह line by line, iterate करके हमें output देगा, तो इसकी बारे में भी हम बात करने वाले है, okay, so, यहां पर देखिए, यहां पर simple यह कि आपको open करना है file को, जैसी कि हमने previous section में देखा, and उसके बाद में यह जो file का इसमें एक line है, मतलब कि आपका क्या हो जाएगा, एक object को iterable collection, मतलब देखिए, यहां पर क्या है, the read lines method, method is used to store and iterable collection of the files line, मतलब एक line करके, read करेगा, यह object को देगा, enable object को return करेगा, and उससे आप iterate कर सकते हैं, मतलब आप while loop का भी use कर सकते हैं, fall loop का भी use कर सकते हैं, और यहां पर मैं एक चीज और आपको बता चाहूंगा, कि अगर आप कभी भी write, जो read lines अगर आप use कर सकते हैं, and उस function को आप क्या करते हैं, अगर आपके while loop के अंदर आप डालते हो, तो फिर क्या होगा, कि आपकी यह जो, मतलब यह क्या है, जो read line function है, इंटर्शनली आपको क्या करेगा, पूरी file का data fetch करेगा, और lines के अंदर डाल देगा, तो मैं इसको example के तुरू समझाता हूँ, ताक आपको बहुत अच्छे से clear हो जाए, कि read line function actually करता गया, so example के तरफ परते हैं, जैसे हमने read, जो है, फाइल को read कर लिया, यहाँ पर मैं इसी कुछ changes करता हूँ, and उसके बाद में हम यहाँ पर बात करते हैं, तो यहाँ पर lines ले लिया, and उसके बाद में, is equals to read lines, यह मैंने read lines method का use कर लिया, अब उसके बाद में क्या करेंगे, for loop for eye in range, and range के अंदर मैं क्या करूँगा, length of lines, okay, so यहाँ पर मैंने length of lines किया, and उसके बाद में क्या करते हैं, मैंने simple print eye, so यहाँ पर हो जाएगा lines of eye, and okay, so मैं इसको run करके देख लेता हूँ, so save किया मैंने, और यहाँ पर simple क्या किया, मैंने run किया, and यहाँ पर, so देखिए, यहाँ पर मेरे पास में पूरा output आ लिया, करके मेरे पास में align, and data मेरे पास में आ, so इस तरीके से यहाँ पर होगा, so बढ़ते हैं आगे वीडियो में, और देखते हैं कि हमारे पास में नया concept क्या है, okay, so, so यहाँ पर मेरे पास में next concept है, iterate files recursively, so अगर आपको कभी आपने सोचा होगा, क्या कभी आपके दिमाग में mind में आया होगा, क्यार मैं अगर मुझे, इस पूरी डिरेक्टरी अगर आपके पास में folder है, तो इसके अंदर साफ folders है, सारी files को कैसे, कैसे iterate करके मैं सारी files को access कर सकता है, so इसके लिए भी python के अंदर बहुत ही easy way में, कर सकते हैं, इसको access कर सकते हैं, तो उसके लिए Simply क्या करना है आपको, इसको क्या करना है इसके लिए OS 큰 glira का use करना है, और ऐससे सारी के सारी जवी फाइल oldest folder से वहाँ से आप access कर सकते हैं, इहांपर मैं आपको दो तरीके बताने वालू हम nosotros you वह बहुत ज्यादा important है because यहां पर क्या है आप और भी different तरीकी हो सकते हैं आपके लिए पर यहां पर जो बहुत ही efficient way है करने का इस concept को so यहां पर चलते हैं इनके बारे में बात करते हैं और इससे related जो भी नया concept होगा वो मैं आपको यहां पर important point होगा हो मैं आपको यहां पर बताऊंगा okay so उसके लिए क्या करना है आपको सबसे simple यहां पर miner को सो उसके लिखा करना है आपको import करना है तो कैसे अक्सेस करें यह दिखेंगे सो आपको सबसे पहले root लेना है की बाद में अपको लेना है folders, जो भी आपा दिर्टरी विंज करने है, उसके लिए अपको फाइल्स के name लेने या फाइल्स का उसके लिए आपके बाद में आएगा in operator को दिको यहाँ पे है, यह अपने का करता है root, folders and files यह आपके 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 variables बन गया है okay and उसके बाद में हमें आपके लेंगे OS library के पास में एक function होता है जिसको बोलते हम walk and उसके बाद में यहाँ पर आपको देना है path जो भी आपको जिस भी directory को आप access करना है यहाँ पर में current directory की बात करूंगा तो current directory के लिए आपको simple dot का use करना है and उसके बाद में हाँ पर क्या करेंगे यहाँ पर looping करने यहाँ पर आप क्या होगा जो भी files है हमारे पास में आई है एंद उसके बाद में हम यहाँ पर करेंगे print and उसके बाद में करेंगे root because किस directory से related आया है मेरे पास में and उसके बाद में आएगा files name जो भी file का name है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास में files है सारे के सारे values यहाँ पर आचूक है काँसे ही first code है and उसके अंदर जो भी files है वो यहाँ पर सारी के सारी मेरे पास में आ चुकी है आप इसमें कई सारे नए concept भी लगा सकते हैं मतलब यहाँ पर यह है कि आप कई सारे restriction लगा सकते हैं जैसे कि अगर file name है वो dot से start होता है या उसका extension मतलब जो end होता है वो dot py से होता है कि इस तरीके से आप file को filter भी कर सकते हैं so python यह तो जो है यह basic है आप 2.x में भी use कर सकते हैं इसका और 3.x में भी use कर सकते हैं बट यहाँ पर क्या python 3.x मतलब अगर आपका python 3.5 से आपका version आगे है मतलब 3.6 है 3.7 है 3.9 है तब यहाँ पर क्या होगा उसकी बात करते हैं so उसके लिए आपको क्या करना है जैसे यहाँ पर मैंने यह तो दे गिया है and उसके बाद में मैं एक नया और concept बताता हूँ नया method जो है python ने यह बोला है कि अगर आप इसका use करते हैं तो आपको जादा benefit होगा तो उसकी बात कर लेते हैं तो सबसे simple आपको for loop लेना है and उसके बाद में मैं एक object बना लेता हूँ entry because मैं यहाँ पर इसमें enter करने वाला हूँ so entry object मैं यहाँ बना लिए variable and उसके बाद में लिखना है OS because यहाँ पर OS library कर यूज करने वाले है OS library नहीं यह बोला है यह 3.x जो 3.5 से बड़ा जो भी version है उसने यह बोला है कि आपको scan dir scan dir इसका आपको यूज करना है और इसके अंतरा आपको देना है path और path के हैना है मारे पास मैं current directory dot use करना है and यहाँ पर मुझे looping करनी है तो मैंने यहाँ पर लिखा and यहाँ पर आप एक चीज और कर सकते है अगर आपको directory नहीं लेनी है और यहाँ पर filter use करना है तो यहाँ पर करना है entry dot और इसके पास में मेरे पास में कई सारे method so is underscore file यहाँ पर देखे is underscore file और भी सारे concepts है मेरे पास में करूंगा मैं सारे file के name so dot name and यहाँ पर मेरे पास में underscore नहीं आएगा सिर्फ यह तो देखें यहाँ पर मेरे पास में सारे file के name आ चुके है जो भी मेरे पास में current directory के अंदर है and यहाँ पर जो scan dir function है यह क्या करता है आपके पास में जो भी internal मतलब अगर आपको file की information भी लेनी है तो वो आप यहाँ से ले सकते है and यहाँ पर अब मैं अगर मैं इसको print कर वाँ अगर मैं यहाँ पर simple इसको print करता हूं या इसको run करके code देखता हूं देखें यहाँ पर अगर मुझे simple यहाँ पर कई जिसे मैंने लिस्ट बताया था लिस्ट अगर फाइल को अगर आपको access करना है तो यहाँ पर simple आपको इसको click करना है तो देखें यहाँ पर आप file की file की जो भी file को open कर सकते हैं यहाँ उसकी information आप ले सकते हैं तो देखें यहाँ पर मेरे पास में हर file की information ले सकते हैं with the help of अपके पास में क्या है os.scan.dir method की help से तो अब बढ़ते हैं और अब देखें के मारे पास my next concept क्या है तो यहाँ पर मेरे पास my next concept यह है कि अगर आपको पूरी file का data पूरा का पूरा read करना है इसके बाद में यहाँ पर आपको print करवाना यहाँ पूरा content का content लेना आपको यहाँ पर क्या है वो देखते हैं आपको simple यह है आपको बताया कि अगर आप कभी फाइल से related जो भी आप task करते हैं तो आपको उसको try catch के अंदर लिखना है वो automatically by default वो क्या करेगा अगर आपको काम खातम हो जाता है तो वो क्या करें automatically उसको close भी करतेगा अगर आपने with का use नहीं किया तो आपको परना पड़ेगा explicitly आपको उसको close करना पड़ेगा तो आपको forcefully वहाँ पर जाना पड़ेगा और उसको close करना पड़ेगा तो यहाँ पर आप हमेशे यह याद रखें कि अगर आपको कभी भी फाइल से जो भी related task मतला अगर आपको उसको open करना है या उसमें जो भी task perform करना है तो वो आपको क्या करना है with से use करना है with जैसे यहाँ पर लिखा है with open फाइल का निम उसका जो भी mode as file का object यहाँ पर आपको create करना है and यहाँ पर अगर आपको full content लेना है तो आपको क्या करना है read function का use करना है तो यह जो read होगा यह पूरी entire file को read करेगा और आपको data देगा चलते इसका एक example यहाँ पर मैं आपको explain कर देता हूँ यहाँ पर मां लिख लेता हूँ content को मुझे पूरा content चया है इसके बात में लिखना है अब मुझे इसको run करना है vb cerc यह दिखी सारा का सारा content यह इक साथ मेरे पास्में print हो गया read line में प्र क्या कर लेते है line by line read कर रेते है और उसके बाद में उसको data को print कर रहते हैं बच यहाँ पर अगर एंटायर फाइल को रीड करना था .read function यह यूज कर सकते हैं और अगर मैं जैसे यहाँ पर simple यह read mode नहीं देता हूं यहाँ पर मैंने read mode नहीं दिया और उसके बाद में इसको run किया तब भी देखिए अब देखते हैं हमारे पास में next concept क्या है तो यहाँ से हम switch करते हैं और ठीक है यहाँ पर आप आगा अपने पास में writing अगर आपको फायम के अंदर right करना है मतलब w जो mode है हमारे पास में उसका अगर यूज करने तो क्या होना यहाँ पर यह जी आपको explain करना चाहूंगा की जैसे अगर आपको write mode use करना है तो अगर आपको line by line करना match जैसे अगर आपको end line करना है तो यहाँ पर using का यूज करना ही पड़ेगा विकोज यहां पर क्या होगा यह आटमाइटिकली ब्लाइंट ब्रिक नहीं करता है पाइथन तब को मैन्यूली जाके करना पड़ेगा तो यहां पर अगर जैसे सिंपल मैंने क्या करना है इसका एक एक जांपल में आपको क्या करना हूं और पाइट करने वाला हूं तो क्या करना हुद क्लिक आपको और पाइल हो जाएगा आ इसको बात में यहां तो क्या करना आपको file object लेना है dot yön राइट method का यूज करना है तो राइट method के अंदर आपको यहां पे data डालना कि आपको क्या राइट करना हा जस्के मैं simple line 1 दे डीता हूँ, ₾ कर ले कोपी लेता हूँ अंड इसको यहाँ पे 3 देता हूँ इसको देता हूँ four एब यहाँ पे कोई भी डिटा नहीं दीखके oke यहाँ पे मैं slash and देता हूँ राकि यहाँ पे मैं cancel कर दे लिख लिए लिए तो अब चलते हैं इसको रन करके देखते हैं सो यहां पर रन कर दिया है और यहां पर फाइल भी मेरे पास पर यहां पर पर लाइन ब्रेक करना पड़ेगा अगर आपको राइट करना है फाइल के अंदर अपर मैं एक चीज और आपको आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि यहां पर जो भी आप फाइल को राइट करते हैं तो यहां पर उसकी एन्कोडिंग होती है, तो उसकी यहां पर करेंगे यहांपे Encoding parameter का भी ब्स करेंगे यहांपे Encoding and उसके बाद में Encoding यहांपे क्या करना है आपको UT टो उसके बाद में आपको दिखना estou UTD8 UTF आइंड उसके बाद में आप इस तरीके से भी encoding कर सकते जो भी आपको जिस तरीके से आपको data insert करना तो उसकी हिसाब से आप encoding भी यूज़ कर सकते हैं कि भही मुझे इस तरीके का data मुझे इसमें एंटर करवाना तो आप चलते हैं अब बढ़ते हैं आगे वीडियो में जो यहां पर है अब मेरे पास मैं कि अब मुझे चैक करना है कि weather file चैक वेडर आफ पाइल और पाथ एकजिस्ट तो यहां पर सिंपल यह कि मैंने यहां पर बहुत सरे तरीके बताए हैं यहां पर सिंपल सु यहां पर आप सबसे पहला यह है कि आप OS module का यूज़ कर सकते हैं उसके बाद में यहां पर pathlib module का भी use कर सकते हैं और simple यह भी है कि os के अंदर ही आपके कर सकते हैं os.path.exist का भी function का use कर सकते हैं so यहां पर देखें कि मैंने अगर os की बात करे थी जो मैंने आपको पहले भी बता रहा कि os.path अगर आपने जो भी file को पन किया and उसके बाद में यहां पर is file अगर यह file है तो वो क्या करेगा आपको यहां पर बता देगा कि यह file है कि नहीं and उसके बाद में आपर import pathlib का भी आप use कर सकते हैं and यहां पर path exist का भी use कर सकते हैं so यह आपका homework यह आप इसको use करिए घर करिए ओके उसके लिए क्या करना है वो देखते हैं यहां पर यहां पर यह है यह यह एक module है हमारे पास में file input and उसके बाद में यहां पर मैंने क्या किया है एक replacement करके मैंने यहां पर dictionary create कर लिए and in dictionary के अंदर मैंने कुछ parameters pass कर दी हैं मतलब यहां पर keys and values कर दी हैं इसके अंदर क्या करना है आपको जो भी आपका search data है कि आपको किस data को किस से replace करना है तो उससे भी आप यहाँ पर बना सकते हैं इसके बाद में जो basically हम यह करते थे कि इस file को आपको input करना है मतलब इसको read करना है इसके बाद में आपको उसको replace करके यहाँ पर उस data को replace करना है तो उसके लिए यहाँ पर simple दो method का यहाँ पर use किया गया है एक जो है यहाँ पर file input के अंदर यहाँ पर input method का use किया जिसके अंदर आपका करेंगी यहाँ पर demo.txt file मतलब यहाँ पर उस file का name देंगे एंद उसके बाद में यहाँ पर यह है कि in place is equal to true बिकार यहाँ पर यह कि अगर आपके पास में जो भी data है उसको यहाँ पर replace करना है एंद उसके बाद में जो भी अपनी file है और यहाँ पर यहाँ उसके बाद में हाँ आपको search करना है कि आपके पास में particular replacement मतलब सबसे पहले आएगी effect in such knowledge from the search one में जो भी Я मातलब replace one उसको किस से replace करना है मतलब उस search one को replace करना है replace one तो इस थसे एप replace करके आप उस description कर सकते हैं कर सकतें Whole infiniteDng जाम पन यहां पे मैं शो करता हूं आपको हम यहांपर सिंपल आपको ट्राइ लिखना है ऑर यहां पे इसको सिंपल खर करना यहां पर मंझे एक्सेप्शन लिखते था हूं and उसके बाद मैं as e and यहां पर लिखने है print e okay and यहां पर सबसे important यह है कि आपको सबसे पहले import करना है file input library को and यहां पर अब हम बात करने वाले है file input से related and उसके बाद सबसे पहले है अब इसके बाद मैं क्या करता हूँ replacement करके मैं यहां पर मेरी dictionary create कर लेता हूं आँ यहां पर रिक्सिनरी create करने के बाद मैं यहां पर सबसे पहले करते है से यहां पर line 1, line 2 हो चुका है मैं, यहां पर मेरे पास में dictionary create हो गई है, अब यहां पर क्या करना है, आपको looping करनी है, उसके बाद में मुझे बनाना है line, यहां पर object करे, मैंने variable create कर लिया, उसके बाद में लिखना है file, input, dot, input, so देखिए, यहां पर मेरे पास में है, यहां पर इसकी full definition आ चुकी है यहां पर यहां पर files, because यहां पर focus file को करना है, in place, backup, buff size, मतलब buffer size, यहां पर किस mode में करना है, open हो, और यहां पर और और भी इससे related यहां पर इसकी definition आपर पढ़ सकते हैं okay, so चलते हैं, अब देखते हैं, यहां पर, देखो, by default, यहां पर in place क्या है, false है, तो यहां पर हमने true किया है, कि आपको data actually में change करना है, okay, अदलब right format में आपको उसको लेना है, यहां पर आएगा input और उसके बाद मुझे देना है file का name, तो यहां पर मैं देता हूँ demo, 1.txt in place is equals to, और उसके बाद मैं लिखना है, and search के अंदर मुझे लिखना है, replacements, मतलब मुझे replacement जो मैंने, यहां पर, जो dictionary बनाई है, उसके अंदर मुझे replacement करना है, okay, यहां पर मैंने replacement किया, यहां पर मैंने e nila, okay, so, यहां पर मेरे पास मैं replacement हो गया है, so, and उसके बाद में, मैं आए थोड़ा spacing कर लेता हूँ, okay, so, यह हो गया, and उसके बाद मैं, यहां पर, अब replacement हो चूँ, मतलब यहां पर, आपने, एक ही करके, keys की value हम पर ले लिए, अब उसके बाद में क्या करने है, replace करने, replace with, किस से करने है, आपको, replace, replace underscore with, is equals to, मतलब यहां पर इसकी value लेने वाले हो, so, यहां पर लिखना आपन को replacement, replacement, replacement आप किस से करने वाले हो, search से, यहां पर, keys, अपने, key को, access करके, उसकी value को, अपने यहां पर ले लिया, and आप उनको line लेनी है, line is equals to line, because यहां पर, आपने, सबसे पहले क्या करना, एक ही करके, line लेनी है, dot replace, dot के बाद में, आपको लिखना है, replace, and इसके अंदर, आपको, किस function को, किस से replace करना है, यहां पर, आपको करना है, search से, search से, आपको क्या करना है, replace, underscore, with, okay, and इसके बाद में, यहां पर, हम, print करते जाएंगे, line को, ठीक है, तो, यहां पर, यहां पर, मेरे पास, में, line, one by one, यहां पर, print होते जाएंगे, है, सारा data आ चुका है, सो, इस तरीके से, हम, line one में काया है, मेरे पास, में line one, and line two, मेरे पास, में line, two, मतलब यह, मेरे पास, में, wide आया, line three, यहां पर आप मैं इसको run करने वाला हूँ यहां पर आपको एक चीज का याद रखना है कि आपको यहां पर live coding section को बंद करना पड़ेगा तो because यहां पर live section में क्या होगा कि यह file को open करेगा और आपका data section में replace नहीं हो पाएगा आप यहां पर क्या करिएगा live coding को बंद करके simple आप इसको run करिया है यहां पर मैंने इसको run किया इसके बाद में यहां पर demo1.txt जो file है इसको मैं open करता हूँ यहां पर मेरे पास में जो भी data था यहां पर यह replace हो चुका है replace1, replace2 इस तरीके से यहां पर मेरे पास में जो भी data है वो replace हो चुका है तो आप इस तरीके से आप इसको replace कर सकते हैं तो अब बढ़ते हैं अब देखते हैं हमारे पास में नया concept क्या है हाँ मेरे पास में नया concept है यह है कि अगर आपको file को check करना है कि वो file जो भी file है वो empty है कि निए तो इसके मैंने यहाँ पर दो तीन तरीके बताए है उसकी help से आप यह चेक कर सकते हैं कि यह particular file मेरे पास में empty file है यह इसमें कुछ data है तो उसके लिए simple क्या करना है आपको OS जो library है मैं आपको यहाँ पर OS module है वो भी आपको आगे के वीडियो में बताने वाला हूँ तो यहाँ पर मैं कुछ यहाँ पर functions की बात कर लेता हूँ तो यहाँ पर एक सबसे पहले मेरे पास stat function है यह file से related जो भी information है वो यहाँ पर आपको return करता है तो यहाँ पर get size भी आप ले सकते हैं कि अगर file जो भी file है अगर उसका size greater than zero है मतलब उसके file के अंदर में कुछ data है बलब वो anti नहीं है अग another क्या है यहाँ पर एक important यह कि जो भी आपको यह दोनों function यूज करते हैं तो अगर आपके पास में file नहीं मिलती है तो यह exception throw करेगा तो यहाँ पर आपको क्या करना है आपको catch करना है तो अगर आपको exception handling नहीं करनी है वो simple data को fetch करना है तो आप simple क्या करें इसमें एक और नया तरीका यह है कि आपको import करना OS को एक function जो भी आपका function आप बना सकते हैं या नहीं भी बना सकते हैं simple आपको क्या करना है OS.path.is file आपको यह check करना कि यह file है क्या है जो भी path है वो देदो and function लगा दे and operator करें उसके लिए and उसके लिए os.path.getSize जो भी file का path है मतलब जो file है अगर उसका size greater than 0 होता है तो यह क्या करेगा? return क्या करेगा? boolean value return करेगा तो इस तरीके से आप file को check कर सकते कि empty है कि नहीं अब बढ़ते हैं आगे वीडियो में देखते हैं कि मारे पास में next concept क्या है तो यहां पे है अब मेरे पास में अगर फाइल को read करना between range of lines अगर मुझे slicing करनी है मतलब मुझे 5 to 10 line ही मुझे read करनी है तो उसके लिए simple यह करना iter tools का use करना है तो यहां पे iter tools model का use करना है और आपको यहां पे क्या करना पड़ेगा is slice is slice function का use करना है यहां पे is slice function क्या होगा कि जो भी file का object लेगा उसके बाद में यहां पे starting index लेगा और उसके बाद में यहां पे ending index की value लेगा तो यह आप अपने system में करके देखीगा तो उसकी help से आप यहां पे file को read कर पाएंगे और basic यहां पे एक important मैं आपको बता दूँ कि जो भी मैंने आपको file से जो भी indexing start हती वो 0 से होती है and ending जो है वो हमारे यहां पे जो भी ending होगी वो 30 है as a example and उसके बाद में यहां पे एक चीज़ और है as can also read some extra lines by using use of the next keyword यहां पे next function है उसका भी आप keyword का use करके जो भी आपको next line और भी extra lines अगर आपको read करनी है तो भी आपके आपके कर सकते है and यहां पे मैं आपको बहुत ही basic बहुत ज्यादा important function है आपको concept बताने वाला हूं कि copy a directory tree अगर आपके पास में folders subfolders and उसके अंदर भी subfolders है और उसके जो भी आपका data है मतलब कि particular एक directory को आप दूसरी directory में copy कर सकते है with the help of sutile s-h-u-t-i-l मतलब यह कि आपके पास में एक module है इसकी help से आप पूरा का पूरा folder दूसरी destination में आप उसको paste कर सकते हैं copy कर सकते हैं so उसके लिए क्या करना है मैं आपको यहां पर एक basic सा example यहां पर explain करने वादा हूं सबसे पहले आपको क्या करना है import करना है import and यहां पर लिखना है s-h-u-t-i-l and उसके बाद में क्या करना है आपको एक object यहां पर create करना है source and source के अंदर आपको देना है path किस directory को आप यहां पर copy and paste करने वाले simple यह करते है अपन यहां पर इसके अंदर चलते है python tutorials and study material यहां पर study material जो मेरे पास में जो folder है इसको मैंने copy करके यहां पर इस particular part ले लिया है destination यहां पर एक चीज़ आप हमेशे याद रखिएगा कि जो भी आप destination दे रहे हो वो कभी भी एक्सिस्ट ना हो तक नया create कर रहे क्या करने वाले है destination को भी यहां पर देने वाले है तो मैं destination के लिए Simple यहां पर desktop slash देता हूं and उसके बाद में हम यहां पर देने वाले है copied fold and यहां पर दीखिए पास में error आ रही है तो यहां पर simple आप क्या कर रही है इसको यहां पर R दे दीए okay and इसके बाद में यहां पर भी मैं R दे दीखाओ because R यहां पर है कि जब मैं आपको regular expression पड़ा हूँ तब यहां पर आप R का use देखेंगे अब भी आप simple यह याद रखिए and उसके बाद में आपको लिखना है SHUTIL इस लिवरी का यूज करने वाले है and उसके बाद में हापे लिखना है आपको copy tray देखिए हापे बहुत सारे function आगए copy, copy tree, copy files, copy object, copy mode and copy हापे tree आगया यहापे हमको copy tree का use करना है यहापे copy tree इसके अंदर आपको देना है simple source because आप कहां से किस source से आप कहां पर destination आपको देना है मतलब आपको source लेना है and उसके बाद में source के बाद में हापे destination देना है and इसके बाद में हापे destination हमने दे दिया source दे दिया है तो आप उसके बाद हम इसको run करने माले है तो यहां पर मेरे मेरे पास में next concept क्या है वो देख लेते हैं so यहां पे हैं मेरे पास में अगर आपको copy करना है one file से different file में अगर आपको copy करना है contained एक file से तूसरी file में so उसके लिए क्या करेंगे आप पहले आप file को open करेंगे with the read mode and write mode and उसके बाद में आप क्या करेंगे TON комментар área सबसे पहले आपने क्या करनाですか two beneath this IG mean outline यहाँ पर object यहाँ पर create कर लिया and उसके बाद में क्या करना है आपको for line in f line, मतलब यह अपने in file, मतलब यह अपके पास में read mode में and उसके बाद में क्या करना है outline, मतलब जो आपका out file है, उसमें write करना है one by one, so इस तरीके से आप कर सकते हैं and एक और तरीका जो कि मैंने आपको last उसमें, अभी just बताया था कि आप shoot till जो library, जो module है, उसका use कर सकते हैं, उसमें आपके पास में copy file so मतलब आप यहाँ लेंगे source, destination, source से आप file को access करेंगे and उसके बाद में destination में आप उसको paste कर देंगे, so जो भी आपके data होगा वो यहाँ से one file to another file content आपका copy हो जाएगा so आप इसका भी इगुष कर सकते हैं so अब बढ़ते हैं next देखते हैं section में क्या है मारे पास so thank you guys अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो please like करें share करें and subscribe करना ना भूले और notification bell icon को भी press कर लिए so thank you